नमस्कार मित्रों, मैं ममता वाजपेयी भोपाल से। मेरे चैनल पर आपका स्वागत है और चलिए आज कुछ अलग तरह का ब्लॉग देखते हैं। आपने हमेशा मेरी छत पर गार्डनिंग देखी है। संबंध तो गार्डनिंग से ही है, लेकिन बिल्कुल अलग है। आप देख रहे हैं कि मैं घूमने निकली हूँ और हम कह सकते हैं कि थोड़ी सी यायावरी या थोड़ी सी मटर गश्ती। और हम यात्रा पर निकले हैं Sanchi. Sanchi जिसका कि ऐतिहासिक महत्व है, तथागत यानी कि बुद्ध के स्तूप Sanchi में है और जिसके लिए वो बहुत प्रसिद्ध है और लोग दूर दूर से पर्यटक जहाँ आते हैं। तो आप ये मत सोचिए कि मैं Sanchi के स्तूप घूमने जा रही हूँ। हाँ, मेरा ससुराल है Sanchi में और वहाँ पर हमारा एक ज़मीन का टुकड़ा है। तो बस आज हम वहाँ कुछ पौधे लगाने जा रहे हैं और परिवार के लोगों से मिलना जुलना हो जाएगा। और हम अक्सर ये करते रहते हैं और आज हमें लगा क्यों ना हम आपको रिकॉर्ड करके Sanchi की पहाड़ियाँ दिखाएं। <clears throat> और ये आ गए हम खेत पर। परिवार के सारे बच्चे इकट्ठे हैं और बाउंड्री पर हम बहुत सारे पौधे लगाने वाले हैं। भोपाल से बहुत दूर नहीं है Sanchi, लगभग लगभग ये पचपन साठ किलोमीटर दूर होगा। और सुरम्य पहाड़ियों के बीच बसा हुआ छोटा सा पर्यटन स्थल है और बहुत खूबसूरत है। यदि आप बरसात में और सर्दियों में यहाँ आएंगे, स्तूप घूमेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। इसके अलावा यहाँ म्यूज़ियम वगैरह और भी बहुत कुछ चीज़ें हैं। और पहाड़ियों की सुंदरता तो है ही अद्भुत, जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ। और जो मेरा ये ज़मीन का टुकड़ा है जहाँ के हम प्लांटेशन कर रहे हैं, इसकी लोकेशन इतनी खूबसूरत है। जब हम अपने खेत पर खड़े होते हैं तो एक तरफ तो ये देखिए अद्भुत घनी पहाड़ियाँ हैं, हरी भरी सुंदर, और ठीक इसके विपरीत दूसरी तरफ जब मैं कैमरा घुमाती हूँ तो तथागत के बुद्ध के डोम हैं, जो उनका स्तूप है वो दिखाई देता है, जो मैं आपको अभी दिखाऊंगी। और यही इस जगह की खूबसूरती है। सिर्फ ऐतिहासिक महत्व ही नहीं, मैं कहूँगी कि ये एक स्पिरिचुअल प्लेस है जहाँ बुद्ध ने कभी तपस्या की होगी और उनके कुछ अनुयायी रहे होंगे और उन्होंने यहाँ कुछ समय गुजारा होगा। हालांकि लोगों का कहना यही है कि उनके शिष्य ही यहाँ आए बुद्ध के बाद, पर ठीक है उनके शिष्य हों या बुद्ध हों, पर बुद्ध के अनुयायियों का भी यहाँ इस जगह होना अपने आप में बड़ी बात है।
देखिए, आपको मैं डोम दिखाती हूँ। खेत के एक कोने पे खड़े होके बैक साइड में वो हरी भरी पहाड़ी है, फ्रंट साइड में ये डोम है। दो पहाड़ियों के बीच ये हमारे लैंड का टुकड़ा है, एक हिल स्टेशन के व्यू देता है। बहुत ही खूबसूरत जगह है ये। आप अगर मुझसे कहेंगे कि मैं अंदर जाके पूरा ये बौद्ध स्तूप आपको घुमाऊं तो मैं अगले किसी वीडियो में जाके ये स्तूप का पूरा रिकॉर्डिंग करके लाऊंगी, पर वो मैं तभी करूंगी जब आप कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि मैं तो बहुत बार जा चुकी हूँ, मेरा ससुराल है यहाँ। और यदि आप घूमना चाहेंगे तो फिर मेरे साथ मैं आपको घुमाऊंगी। बरसात के दिन में इतनी अच्छी हरियाली होती है यहाँ, और पीछे जो घनी पहाड़ी मैंने दिखाई वहाँ से तो कई बार पहाड़ियों में से बिल्कुल एक फर्श में से, पहाड़ी के फर्श में से झरना फूटता है। हालांकि मेरे श्रीमान जी का कहना है कि अब पहले के कंपैरिजन में हरियाली भी कम हुई है और जंगली जानवर भी कम हुए हैं और झरनों का भी काफ़ी प्रवाह कम हो गया है। इससे आगे जाते हैं तो एक छोटा सा गांव भी है जिसको गुलगांव कहते हैं, वहाँ एक बड़ा सा तालाब है। आज मैं सिर्फ अपना खेत दिखा देती हूँ, प्लांटेशन दिखाती हूँ, बुद्ध के डोम दिखाती हूँ, तथागत का पूरा स्पिरिचुअल परिदृश्य दिखाती हूँ आपको, और थोड़ी सी बातें करते हैं हम। और यदि आप इंटरेस्ट दिखाएंगे तो निश्चित ही मैं आगे वो तालाब भी आपको दिखाऊंगी और बुद्ध बुद्ध का स्तूप तो मैं आपको घुमा ही दूंगी, लेकिन आज तो बस हम प्लांटेशन करने आए हैं, क्योंकि मुझे कई बार ये लगता है कि इस जगह पर खूब सारे घने पौधे लगाकर और एक छोटी सी झोपड़ी जैसी डाल ली जाए और वीकेंड पे ही सही हम अगर कभी यहाँ के रहें तो मानसिक सुकून के लिए या स्पिरिचुअलिटी के लिए Sanchi से खूबसूरत जगह हो ही नहीं सकती। और हमारी ये पैतृक संपत्ति है, तो मैं उन बुज़ुर्गों के श्रम को भी प्रणाम करती हूँ जो हमें ये गिफ्ट वो देकर गए हैं, जो अनमोल है, जिसकी कीमत नहीं आंकी जा सकती। ज़मीन तो कहीं भी मिल जाएगी, पर इतनी अच्छी लोकेशन में तो मिलेगी नहीं कि आप अपने खेत पर खड़े हों और सीधे बुद्ध के दर्शन से जुड़ जाएं, बुद्ध के श्रम से जुड़ जाएं, बुद्ध की शिक्षा से जुड़ जाएं। निश्चित ना माहौल का फ़र्क तो पड़ता ही है। जब आप स्तूपाज को देखेंगे वहाँ और आप अगर आंख बंद करके इस जगह वॉक पे भी निकलेंगे या कि योगा करेंगे तो एक स्पिरिचुअलिटी आपके अंदर प्रवेश करेगी, एक मानसिक मानसिक शांति, एक सुकून आपको मिलेगा। मुझे तो कम से कम ऐसा ही लगता है। मैं जब भी अपने ससुराल जाती हूँ तो मैं खेत पर ज़रूर जाती हूँ। अभी तो हमारे खेत में फसल है नहीं, क्योंकि अभी ये बरसात शुरू हुई है और कुछ थोड़े से में धान लग गए हैं, बाकी अभी खाली पड़ा है। अदरवाइज़ जब गेहूं की फसल होती है या धान की फसल होती है तो लहलहाती फसल के साथ एक तरफ हरी पहाड़ियाँ, दूसरे तरफ बुद्ध का बुद्ध की पहाड़ी, बुद्ध का स्तूप और बीच में लहलहाती फसल। तो देखिए, मैं रिकॉर्डिंग करने में लगी हूँ और बच्चे और पूरे परिवार सब, कार्तिक भी आए हैं और सब मिलके पौधे लगाने में व्यस्त हैं। हालांकि ये भी बादल ही है, फिर भी हम लगा दे रहे हैं। मुझे लग रहा है कि अगर इसमें से आधे पौधे भी लग गए तो बरसात का मौसम मिलेगा और ये पूरे हरे भरे हो जाएंगे। और एक ख़ास बात ये कि जब मैं इस खेत पर आई और मैंने चक्कर लगाया तो यहाँ मुझे ये देखिए जंगली फूल दिखे और मैं बिल्कुल आश्चर्यचकित रह गई। हम छत पर मैं कितनी बागवानी करती हूँ, कितने सारे मैंने फूल भी लगाती हूँ, सब कुछ लगाती हूँ, पर इन फूलों के आगे एक भी फूल नहीं लगता, आप देखिए। और मुझे ये समझ नहीं आया कि ये किस बेल के फूल हैं, किस चीज़ के फूल हैं। आप में से यदि किसी को भी समझ में आता हो कि ये कोई हर्ब है या जंगली बेल है या क्या है, मैं तो बस इसकी खूबसूरती में खो गई। है ना, सच में कितने सुंदर। और कलर कॉम्बिनेशन देखिए, प्रकृति की चित्रकारी देखिए आप, वाइट के साथ पिंक और मरून का शेड है, बहुत ही खूबसूरत है। जो बाउंड्री पे, जो खेत की जो मैड़ जिसे कहते हैं, वहाँ कटीली झाड़ियाँ उगी हैं और उन झाड़ियों के बीच में ये बेल भी उगी है और इसमें छोटी-छोटी बिल्कुल बारीक फलियाँ जैसी भी लग रही हैं। वो फलियाँ चटक के गिर जाती होंगी तो हर साल ये खरपतवार की तरह उगती होगी। है तो ये कोई खरपतवार ही, लेकिन बहुत ही खूबसूरत है, देखिए आप। और यदि आप बुद्ध के जो स्तूप हैं इनके बारे में जानना चाहते हैं तो फिर मैं एक डिटेल में वीडियो बुद्ध स्तूप में बनाऊंगी। एक वीडियो और मैं जल्दी ही पोस्ट करूंगी जो मैंने Sanchi में ही वुड आर्ट का पूरा म्यूज़ियम है, मैं वहाँ भी घूम कर आई थी, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। और अभी तो आप ये देखिए, फूलों को देखिए और ये ज़रूर बताइए कि इस तरह का ब्लॉग आपको कैसा लगा। एक बार बुद्ध को प्रणाम कर लेते हैं, बुद्ध को स्मरण कर लेते हैं और प्रकृति को नमन कर लेते हैं। प्रकृति के सौंदर्य के आगे दूसरी कोई चीज़ लगती ही नहीं है। और दुख है कि इस धरोहर को हम समाप्त कर रहे हैं। तो बस इसी प्रयास में, इसी क्रम में कि हम, हमने इतने पेड़ कटते हुए देखे हैं तो कुछ चार पेड़ तो हम लगाएं, यही सोच कर मैं Sanchi आई हूँ और यही सोच कर मैं कुछ पेड़ लगा रही हूँ। इन पेड़ों का भी अपडेट मैं आपको देती रहूँगी। और बताइए आप वीडियो कैसा लगा। यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब तो मुझे कर ही लें। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।